नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और अपने चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग पार्ट टू पे आए हैं, सेकंड एपिसोड है ये, और यहाँ तक हमने फिनिश कर लिया था। अब इसके बाद जो फर्दर डिटेल्स हैं हम उसको यहाँ ऐड ऑन कर रहे हैं। तो जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि आउटलाइन ड्राइंग के लिए हमने यहाँ पे जो टेक्निक यूज़ की थी वो थी हमारी टू लाइन ड्राइंग मेथड जो हमने करने होते हैं, जिसमें हमें एक लाइन तो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, एक वर्टिकल लाइन होती है। उसके बाद हमने शेडिंग को कुछ ऐड किया था और रफली हमने आई वगैरह को फिक्स कर लिया था। तो उसी क्रम को हम यहाँ आगे बढ़ाना है और अभी मैं फोर बी पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि अब आप डायरेक्ट डार्कर पेंसिल को यूज़ कर सकते हैं। टू बी और फोर बी पेंसिल को साथ में लेके चलेंगे और सिक्स बी पेंसिल को एंड में हम देखेंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा डार्कर वैल्यूज़ हैं वहाँ हम सिक्स बी को भी यूज़ कर सकेंगे। अगर आपको पेंसिल्स वगैरह समझ में नहीं आती हैं कि टू बी पेंसिल क्या है, फोर बी पेंसिल क्या है, तो ज़रूर से मेरी स्किल शेयर क्लास को, जो beginners guide to portrait drawing है या फिर अभी जो रिसेंट एक क्लास मैंने बनाई थी वो ज़रूर देखने की कोशिश कीजिएगा शेडिंग के ऊपर। तो उससे आपको काफ़ी कुछ मदद आए मिलेगी, समझ आएगा कि कैसे क्या होता है, शेडिंग कैसे की जाती है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, मेरे से अगर आर्ट सीखना चाहते हो तो वहाँ से आप ज़रूर सीख सकते हो। तो अभी टू बी पेंसिल को ही यूज़ हो रहे हैं। ये देख सकते हो आप कि जो ईयर वगैरह हैं उनमें थोड़ी सी डिटेल दे रहा हूँ क्योंकि वो पीछे वाला एरिया है तो उसमें बहुत ज़्यादा डार्क करने की ज़रूरत नहीं है। लाइट एंड शेड्स को समझना बहुत ज़रूरी है और लाइट एंड शेड्स को अगर आपको समझना है तो ये अच्छा वीडियो है समझने के लिए, क्योंकि जैसे कि जो पोर्शन आगे दिख रहा है पोर्ट्रेट में, पोर्ट्रेट में भी एक पर्सपेक्टिव होता है हमेशा, तो जो पोर्शन आगे दिख रहा है वो ज़्यादा डार्क और ब्राइट होगा कंपैरेटिवली, जो पोर्शन पीछे है वो ब्लर होगा और वैल्यूज़ भी थोड़ी कम होंगी, हल्की होंगी, थोड़ी धुंधली सी होंगी। तो ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और जैसे कि ये जो चिन लाइन है, जो चीक्स हैं, वहाँ पे देखिए, वहाँ पे कुछ डार्क कर रहा हूँ मैं वैल्यूज़ को। तो वैल्यूज़ को जब हम डार्क करते हैं यूजिंग लाइटर पेंसिल ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर डार्क पेंसिल को हम यूज़ करेंगे तो ये बात ज़रूर है कि रिज़ल्ट जल्दी मिलेंगे, लेकिन ये भी है कि अगर एक बार में कुछ सही नहीं बैठा तो फिर उसको चेंज करना, उसके एरर्स को दूर करना मुश्किल हो जाएगा। अब देखो रहे हो आप, जैसे रेफरेंस इमेज में देखो उसी के अकॉर्डिंगली मैं डार्क करता हुआ चल रहा हूँ वैल्यूज़ को।
तो जो ये वाला पोर्शन है जहाँ पे मैं डार्क कर रहा हूँ वो जस्ट बिकॉज ऑफ लाइट की वजह से, जिस तरह से लाइट पड़ रही है इसमें, जिस तरह से लाइट एंड शेड्स का अरेंजमेंट है, उसी के अकॉर्डिंगली ही ये हो रहा है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखिएगा, जब भी ऐसे पोर्ट्रेट्स आपको मिलें तो आपको देखना पड़ेगा कि रेफरेंस में किस तरफ से लाइट आ रही है, किस तरफ से आपको डार्क करना है, किस तरफ से लाइट करना है। जैसे आई आई है, आईब्रोज़ हैं, इन दोनों के बीच का जो पोर्शन है वहाँ पे भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो ये सबसे क्रिटिकल पोर्शन है। अभी तक जितना भी मेरा अनुभव है ना, उसमें ये समझ में आता है कि जो चिन लाइन है, जो चीक्स हैं, वहाँ पे शेडिंग देना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। और इवन जब आप शेडिंग देना शुरू करते हो वहाँ पे, तब आपको समझ आता है कि वाकई में बाकी एरियाज़ में तो बहुत क्लियर कट समझ आ जाता है कि कहाँ डार्क है कहाँ लाइट है, लेकिन चिन लाइन में, चीक्स में जो एक तो कास्ट शेडो भी पड़ रही होती है ना, उस कास्ट शेडो को मैनेज करना और चिन लाइन हर किसी के फेस पे साफ साफ नहीं दिखती है। जैसे खासकर बच्चों के पोर्ट्रेट्स में, जो कम उम्र के बच्चे हैं उनके जब पोर्ट्रेट्स आप बनाते हो तो वहाँ पे चिन लाइन बहुत साफ साफ नज़र नहीं आएगी। इवन केवल ओल्ड एजेस में वो थोड़ी ढंग से नज़र आती है, बाकी जितने भी पोर्ट्रेट्स हैं उनमें चिन लाइन बहुत डिफ़िकल्टली, आप जॉ लाइन आप कह सकते हो, वो भी बहुत डिफ़िकल्टली समझ में आती है। अब यहाँ थोड़ा गहराई से देखने की कोशिश करो कि जो शेडिंग हो रही है वो किस तरह से हो रही है। बहुत ज़्यादा ब्रश से आप शेडिंग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि वो आपकी शेडिंग में इतनी मदद कर देगा कि सब कुछ एकदम स्मूथ कर दे। वो कुछ ही लेवल तक चीज़ों को हटाते हैं और वही ब्यूटी है उस चीज़ की। अगर मैं पूरा इसको स्मच कर दूँ, पूरा बिल्कुल चिकना कर दूँ, जैसे हम रियलिस्टिक हाइपर रियलिस्टिक में करते हैं, तो फिर ये वाली ब्यूटी नहीं मिलेगी जो यहाँ पे रॉ ब्यूटी दिख रही है आपको, थोड़ी सी रफनेस दिख रही है पोर्ट्रेट पे। तो वही चीज़ है, हर पेपर पे अलग रिजल्ट्स मिलते हैं। उसका कारण यही है कि आपको उसी तरीके से इसको मैनेज करना है, ठीक है। अब यहाँ जैसे पगड़ी है, अब कपड़े हैं, कपड़ों में टेक्सचर देना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, टाइम टेकिंग ज़्यादा है, नॉट कॉम्प्लिकेटेड बट टाइम लगता है। और यही प्रॉब्लम है, कई बार हम लोग इतना ज़्यादा टाइम देना प्रेफर नहीं करते चीज़ों को। अगर टाइम दिया जाए तो डेफिनेटली आप उसको बना पाओगे। तो ये चीज़ ध्यान में रखना, जब भी आप इसमें टाइम दोगे या थोड़ा और अच्छे से कोशिश करोगे करने की, तब ज़्यादा बेहतर ढंग से ये बनने लगेगा। तो थोड़ा समय देना है और जब आप समय देने लग जाओगे तो ये फिनिश होने लग जाएगा। तो क्या है, केवल ऑब्ज़र्व करिए, देखिए कहाँ हाइलाइट्स पड़ रही हैं। हाइलाइट्स को पहले ग्रे टोन ऑप्ट कर लीजिए सबसे पहले कपड़ों में, फिर उसके बाद थोड़ी डार्कर टोन को ऑप्ट करते ही आप हाइलाइट्स पे पहुंच जाइए। जैसे आप हाईलाइट देंगे फिर आपको फर्दर नज़र आएगा कि और डार्क वैल्यू कहाँ कर सकते हैं।
फिर इस तरह से जैसे ब्रश अभी यूज़ कर रहा हूँ मैं, ब्रश के साथ आप स्मज करने की कोशिश कीजिए। देखिए कि कितना स्मज होता है और कितना स्मज होने के बाद आपको कहाँ कहाँ हाइलाइट्स क्रिएट करनी है, वो दोनों चीज़ें देखनी समझनी बहुत ज़रूरी है। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ थोड़ा टाइम लैप्स किया है तो आप देख पा रहे होंगे थोड़ा सा स्मूथ हुआ है ये। तो पगड़ी को अभी यहीं रखते हैं और अब आ जाते हैं तिलक पे और अब इस वीडियो के कंक्लूज़न पे पहुँचते हैं, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है कि आप किस तरह से फिनिश करते हैं पोर्ट्रेट को। तो तिलक ड्रॉ करने के लिए पहले आपको एक हल्की आउटलाइन वहाँ पे समझनी ज़रूरी है जहाँ पे आपको आउटलाइन देनी है। वहाँ थोड़ा सा आउटलाइन देने के बाद आप पेंसिल इरेजर यूज़ करेंगे जैसे मैं कर रहा हूँ, और इस तरह से वाइट हाईलाइट को वहाँ पे क्रिएट करेंगे। क्योंकि हम अभी यहाँ पे कलर नहीं इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो केवल वाइट ही छोड़ेंगे इसको। और एक छोटा सा गोल सा तिलक वहाँ पे भी मैंने दिया, एक अच्छा फील आएगा इस तरह से अगर हम बनाते हैं तो। और इस तरह से इसको फिनिश किया है। देखिए यहाँ पे अब थोड़ी सी ज्वेलरी पे भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ज्वेलरी को भी मैं डायरेक्ट पेंसिल इरेजर से कर रहा हूँ। ये बहुत ही अच्छा तरीका है, सब्ट्रैक्टिव मेथड है, मतलब डार्क वैल्यूज़ वहाँ पे ऑलरेडी हैं। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान से देखो, क्योंकि वहाँ पे डार्क वैल्यूज़ हैं, हाईलाइट्स जब आप क्रिएट करोगे तो अपने आप वो एक ज्वेलरी का फॉर्म लेने लग जाएगा और जो भी आपको डिज़ाइन वहाँ पे क्रिएट करना है वो आप फिर फर्दर पेंसिल से ऐड ऑन करते हुए चेंजेस कर सकते हो उसमें। ये ध्यान में रखो। और जब भी आपको ऐसा कुछ करना हो तो जैसे अभी देखना, ये वाले में हमने सब्ट्रैक्शन मेथड यूज़ किया इस वाली ज्वेलरी में, बहुत फिनिश नहीं किया, आप टाइम लेके उसको बहुत फिनिश भी कर सकते हो। यहाँ पे तो बस एक रिप्रेजेंटेशन करने की कोशिश कर रहा हूँ और पीछे थोड़े से वर्टिकल हैचेस, डायगोनल हैचेस वगैरह दे दे रहा हूँ ताकि वो थोड़ा बेहतर एक बैकग्राउंड जैसा क्रिएट हो जाए, वहाँ पे थोड़ा डार्क वैल्यूज़ क्रिएट हो जाए। जहाँ पे हाईलाइट देते हैं वहाँ डार्क वैल्यूज़ देना अच्छा होता है हमेशा ही, ठीक है। तो वो मैंने इस तरह से यहाँ पे दे दिया। अब जो नेक्स्ट वाला ज्वेलरी है जो मैं ये कह रहा था, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन नहीं है, यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है, और अब मैंने पेंसिल से ही ड्रॉ किया। तो दोनों तरीके आपने देख लिए, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन भी कर सकते हैं और ये तरीका भी यूज़ कर सकते हैं जिसमें ऐड ऑन कर रहा हूँ वैल्यूज़ को। तो दोनों ही तरीके आप यूज़ कर सकते हो साइमल्टेनियसली। और इस तरह से ये पोर्ट्रेट फिनिश हो गया है। I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। Thank you so much. Please इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Love you all friends. Final results देख सकते हो। Thank you so much. Bye.